जन्ता की बनाई के लिए निर्णे क्या करना इसके लिए फुर्सत नहीं है पूरी दिल्डी की सरकार दिन भर टीवी के सामने बैठके रहती है मोबाइल फॉन पर मेसेज देखती रहती है पूरी सरकार मोदी कहां है मोदी क्या कर रहा है मोदी क्या बोल रहा है हजारों हजारों लोगों को रखा है रिसर्ट करने के लिए कि मोदी के एक एक शब्द की बाल की खाल उधार लो फिर 24 गंटे चर्चा चलाओ मेरे कांग्रेस के मित्र टीवी के परदे पर आप मोदी को कितनी ही गाली गलोच कर लीजिए जन्ता के दिलों में जो कमल खिला है उस कमल को कभी आप मुर्धा नहीं सकते और हमारे कांग्रेस के मित्रा ये भी साप साप सुनों आप जितना किचल ज्यादा उछा लोगे उतना ही ज्यादा कमल खिलेगा और कमल का स्वभाव है किचड में ही खिलना किचड आपका कमल हमारा ये साथ है भाई यो बेहनों इस चुनाव में इस चुनाव में 36 गड सरकार ने क्या काम किया और दिल्ली सरकार ने 36 गड के लिए क्या काम किया इसकी चर्चा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए 36 गड की भलाई के लिए इतनी बड़ी दिल्ली सरकार क्या काम कर रही हैं ये कहना चाहिए कि नहीं कहना चाहिए ये दिल्ली वालों को हिसाब देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए ये बेखो भुकरन के नकसलवाद पशुपती से लेकर के तिरुपती तक ठैल रहा है बंबंदू कर पिस्तोल हिंदुस्तान के दिर्दोशों को मार रहा है इसका जवाब दिल्ली सरकार को देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए कॉंग्रेस ने जवाब देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए भाईयों बहनों उन्हें मालूम नहीं है 36 गड़ में आकर के अग्रिकल्चर की बात करते हैं किसान की बात करते हैं उन्हें पता नहीं है जब 36 गड़ मद्देप्रदेश पर कॉंग्रेस का राजबुआ करता था तब अकाल ग्रस्ते इलाका माना जाता था यहां पर लोगों को पेट भरने के लिए अन्न बाहर से लाना पड़ता था आज दस साल के भीतर भीतर ठार्टी जनता पार्टी की सरकार ने डॉक्टर रमन सिंग्जी के देश्रुत्म ने ये स खुद का तो पेट अपने आप भरता है लेकिन अगल बगल के तीन राज्यों को चावल पहुचाने का काम आज 36 का मेरा किसान कर रहा हुआ है और मेडम सोनिया जी आपको पता है 36 गट ने जो अग्रिकल्चर में उत्तम काम किया है उसके लिए आपकी खुद की दिल्ली की सरकार ने उसको एवोड दिया है परदान मंत्री ने एवोड दिया है आज कॉंग्रेस के एक नेता ने कहा यहाँ 36 गट की सरकार पैसे दे करके एवोड लेती है मैं पूछना चाहता हूँ कि पैसे लेने वाले है कौन यह साथ को रो भाई यह पक्का करो क्या प्रदान मंत्री ने एवोड दिया तो पैसा किस ने लिया बाज में देने वाले का देखा जाएगा पहले लेने वाले का हिसाब चुक्ता करो क्या आप बोल रहे हो यार कुछ समझ है क्या कुछ तो दिमाग उप्यों करो यार लेकिन अभी कांग्रेस एक ही काम में लेए उनको कोई काम नहीं है या तो मुदी को खोजो या सोना खोजो कि शोड़ा सोड़ा खोज़े चले गए से अरे भारत की मिट्टी में सोना है हिंदुस्तान के नौजवान के पसीने में सोना है तम चाहिए हिंदुस्तान के नौजवान के पसीने की कीमत समझो भारत की मिट्टी का मुल्ल समझो यह देश सोने की चिडिया हुआ करता था आप ने उसको लूट लिया तबाह कर दिया भाई यो बैनो हमारे देश के वित्तमंद्री बिच में विदेश गये थे इनका ज्यान देखो इतिहास का ज्यान देखो बुगोल का ज्यान देखो भारत के प्रतिमान सम्मान का भाव देखो वहां पर उन्होंने कहा भारत तो पाच हजार साल से गरीब है यह हमारे देश के नेता बोल के आए यह मैंने कहां यह मिडिया वालों की कुरुपा है उनको अभी तक किसे ने सवाल पूछा नहीं बच गए भाईयों बेहनों कोई मुझे बताए क्या यह देश राम के जमाने में गरीब था यह देश को सोना की चीडिया कहते थे यहां पर मोहन जोरड़ों की संस्कृती थी यहां गंगा यमना के विशाल प्रदेश विक्सित थे यह देश सोने की चीडिया कहला था और इसलिए बारा सो साल तक दुनिया की हर जाती हर दमाज इसको लूटने के लिए हिंदुस्तान आया करता था गरीब था इसलिए नही ग्यान को विडिया वाले नहीं पूछेंगे उनके ग्यान पर ये देश चर्चा नहीं करेगा और यह से भी तमंत्री जिने ये पता जग नहीं है कि भारत गरीब था कि सम्रूद था उनको जवाब नहीं दे रहा भाईयों बहनों आप मुझे कहिए हिंदुस्तान की सरकार नहीं नहीं वादे कर रहे हैं मुझे बताओ भाई ये राइगड़ के लोग सच बोलना मुझे पसंद ना आये तो भी सच बोलोगे मोदी को बुरा लगेगा तो भी बोलोगे सच बोलना है कोई दिल से भी जूठा नहीं बोले बोलोगे मुझे बताओ आपका मेरा सवाल सम आपका कॉंग्रेश पर भरोसा है फिर से एक बार पूछ लेता हूं कोई गल्टी ना है पारलामेंट में वोटिंग करा दें ना बोटिंग करा दें ऐसा आपका कॉंग्रेश पर भरोसा है कि उनने की बातों पर भरोसा उनके वादों पर भरोसा नैता पर भरोसा है उनकी नियत पर भरोसा कि आपको यहीं कुरे देश को नहीं कि से पोड़ कि आप पताएंगे मुझो और कैसे बॉखला गए मितों कैसे बॉखला रहे है कि आजगल यूपिय के नेता बयान दे रहे है कि चाय बेचने वाला कि प्रधान मंत्री नहीं हो सकता है कि यूपिय के नेता बोल रहे है कि चाय बेचने वाला प्रधान मंत्री नहीं हो सकता है मैं पूछना चाहता हूं भाईयों बेहनों आप मुझे जवाब दीजिए मैं कहना चाहता हूं चाय बेचने वाला प्रधान मंत्री हो या नहो वो तो देश की जंता तै करेगी लेकिन मैं पूछना चाहता हूं देश बेचने वाले प्रधान मंत्री होने चाहिए क्या देश बेचने वाले देश पर राज करने चाहिए क्या आई यो भेनो देश बेटने वालों से अच्छा होता है चाय बेटने वाला अच्छा होता है इस लिए बादी जैसा हो आई यो भेनो मुझे बताएए गरीब होने गुना है क्या गरीब माँ बाप के पेड़ से पैदा होना गुना है क्या महनत करके चाय बेच करके पेड़ भरना गुना है क्या इस देश में ये कौन से मान सकता है जो इस प्रकार की भाशा प्रेयोख हो और इसके लिए यूपिये के नेताओं को दुख सकना हो हिंदुस्तान के गरीबों का अफ्मान करकर के आपने देश के साथ हमेशा हमेशा थोका किया है खिलवार किया है गरीबों का अफ्मान किया है और मेरे यूपिये के नेता सुन लो इस देश का गरीब गरीबों का अफ्मान करने वली इस भाशा का बदला लेके रहेगा ये भाशा देश पर नहीं चलती है और भाईयों बेहनों के वो शहजादे आये थे आज कल कॉंग्रेस के लोग कहते है शहजादे कहते है मुझे विवस्था बदलनी है भाईयों मुझे बताईए इस देश में साट साल तक राज किसने किया मुझे बताईए साट साल तक इस देश पर राज किसने किया अजाद जोर से बताये किसने राज किया किसने राज किया हिंदुस्तान में साट साल तक यह जो व्यवस्थाएं हैं ये व्यवस्ताएं किसने बनाई ये व्यवस्ताएं किसने बनाई ये कौन डोल पीट रहे भाई भाई यो बहनो आप मुझे बताईए पिछले साथ साल में हिंदुस्तान में भिन भिन प्रकार की व्यवस्ताएं किसने बनाई किसकी सरकार थी बनाने वाले कौन थे अच्छा इसको बिगाड़ी किसने बिगाड़ी आपने बिगाड़ी है क्या आपको बिगाड़ने का मोका मिला है क्या आपका बिगाड़ने का इरादा था क्या तो व्यवस्ताएं बनाई किसने जवाब दो दोस्तों डेश सुनता है आपको मुझे बताईए ब्यवस्ताएं बनाई किसने बिगाड़ी क और बनाने वालों के मुख्या कौन थे शाजादे ये विवस्ता बनाने वाले आपके पुझ्जी पितास्री थे आपकी तादी माध्री आपके नानास्री थे कि अनोंने ये विवस्ताइं बनाई और उन्हों ने ही इन विवस्ताओं को बिगाडा क्यों विगाडा अपने पाइदे के लिए कांग्रेस इसने हमेशा हमेशा व्यवस्थाओं को बर्बात किया बिगाड़ा दुर्व्योग किया और अब उनको पता चला है अब उनको इन व्यवस्थाओं से गाड़ी नहीं चलेगी अब कुछ पाना है लेना है बनना है तो अब ये पुरानी व्यवस्था काम नहीं आएगी और इसलिए अब जाने की बारी आई है तो व्यवस्था को हटाने की बात कर रहे है आपने सुना होगा अभी एक पंध्रा दिन पहले लता जी ने बोल दिया कि मोधी जी परधान मंत्री बने तो अच्छा होगा मुझे बताओ भाई इस देश में लोक तंदर है एक नहीं है लोक तंदर में हर एक को अपनी बात बताने का अधिकार है इक नहीं है कॉंग्रेस को पुरा लग देया कि कॉंग्रेस के पेट में चुहे दोड़ने लग दे लता जी भारत रतना लता मंगेशकर जी वो कह रही है कॉंग्रेस वालों ने क्या किया लता मंगेशकर जी का भारत रतना वापिस ले लो लता मंगेशकर जी को जो सम्मान मिलाएं वापिस ले लो मुझे बताईए भाया ये कॉंग्रेस का व्यावार लोग तंत्र के अनुकुल है ये भाशा लोग तंत्र की भाशा है क्या ये भाशा फासी बात की भाशा नहीं है क्या ये भाशा लोग तंत्र का गला गोट्टे वाली भाशा नहीं है जो कॉंग्रेस पार्टी ऐसी भाशा बोले क्या उसकॉंग्रेस पार्टी को लोग तंत्र के नाम पर वोट मांगने का अधिकार है हाई यो भनों ये कॉंग्रेस पार्टी को सदा सरवदा के लिए मिटा दो भाई यो बैनों यह देश महातमा गांजी के प्रती हいた है भाव्ति-ष्रद्ण रचता है अ कि महत्मा गांजी प्रतİ आपकी शग्साइब कि जोडसे अमें महत्मा गांजी के रास्ते पर चलना चाहिए हमें मात्मा गांजी के सपने पूरे करने चाहिए हमें महत्मा गांदी की इछा पूरी करने चाहिए है करोगे महत्मा गांदी की इछा पूरी करोगे मालू मैं कॉन सी इच्छा पता तो है नहीं बोल दिया करेंगे देखे भाया जीमन के अंतकाल में महात्मा गांदी ने इच्छा अब्यक्त की थी कि कॉंग्रेस का काम अब पूरा हो चुका है अब कॉंग्रेस की जरुरत नहीं है कॉंग्रेस की भाषा हिटलर शाही जैसी है कॉंग्रेस की भाषा लोगतंत्र के खिलाव से कहना है नरेन मोदी करेंगे